तो हमारे पास question number 9 है यह question number हमारे पास 9 इसकी अंदर हमारे पास value दे गई है 10 raised to the power of 4 x और हम ने इसकी integration को find करें अब 10 raised to the power of 4 x हमारे पास एक ही trigonometry function है अब इसका कोई derivative नहीं दिया गया तो हम इसको first rule के जरी हल नहीं कर सकते तो उसको हल करने के लिए इसकी formation को हम change करेंगे उसके लिए हम 10 को दो हिसों में divide कर देते हैं किस तरह चले तो हम इसको लिखते हैं 10 square x dot 10 square x तो देखें यह हमारा 10 raised to the power of 4 x complete हो जाएगा तो इसको मजीद हम थोड़ा साथ तोड़ते हैं ताकि इसको हम हल कर सके अब 10 10 multiply हो रहा है तब भी हम इसकी integration नहीं find कर सकते हैं तो हम इसको मजीद change करते हैं मैं क्या करता हूँ कि 10 square x को जो हमारे पास दीगी यह value इसको मैं सीकेंट में change करता हूँ तो उसके हमारे पास value बनेगी सीकेंट square x minus 1 into dx अब मैं 10 को multiply करता हूँ सीकेंट के साथ और भी 10 को 1 के साथ multiply करोगा तो यह बन जाएगा 10 square x secant square x 10 को 1 के साथ multiply करेंगे तो बन जाएगा 10 square x into dx अब हमारे पास इसकी फॉर्मेशन बन रही है यह अब यहां पर इसकी फॉर्मेशन complete होगी देखें क्योंकि हमारे पास यह 10 x जो है फंक्शन है उसके साथ उसका derivative multiply हो रहे है इसको हम easily हलका सकते हैं इसकी पावर में इसाफा कर नहीं है इसको बनाने के लिए फिर से इसकी फॉर्मेशन को चेंज करता हूं वह बन जाएगा 10 square x secant square x minus 10 के मारे पास फार्मूला बजूद होता है secant square x minus one के equal तो मैं इसके साथ dx लेक्स लेक्षा हो यह मैं इसके साथ बड़ी ब्रैक्ट लिखा थोड़ी सी अब आप इसकी इंटिक्रेशन को अलग अलग लिखें 10 square x अब यहां पर आप देखें 10 10 का derivative होता है secant square x तो हमारे पास मजूद है तो इसको हम लिख सकते हैं 10 क्यूब एक्स ओवर क्यूब प्लस यह माइनस अब यह हमारे पास अरामत है माइनस की तो हम माइनस को लिखेंगे मैं इधर है फिर फ़िर फार्मॉले को यहां पर लिख देता हूं secant square x dx की इंटिक्रेशन यह माइनस जब इसकाद म्लटिपॉलाइएगी इसको कर देगी प्लस में इंटिक्रेशन वन वान ब्लिएंक्स अब शीकेंट की हमारे पास क्या आएगा सीकेंट स्केर की हमारे पास integration होती है 10x तो आपके पास यह फार्मूला कुछ यू बन जाएगा मैं इसको लिखता हूँ 10 3x over q minus secant का मारे पास फार्मूला आपको पता है मालूम है वो होता है मारे पास 10x के बराबर तो हम इसको डिरेक्ट 10x लिखते हैं यहां पर आप देखें secant square x की हमें integration कहा गया है secant square x की integration का डिरेक्ट फार्मूला मजूद है वो बराबर होते है 10x की और plus में हमें दिया गया 1 की integration 1 की constant और constant 1 की integration वो x होती है प्लस हम formality पूरी करने के लिए c लिखेंगे क्योंकि हो सकता है कि constant था जिसकी value 0 कर देगी और integration करने के बाद वो यहां पर मजूद होगा तो यह था हमारा यह question number 9 इसको मैं इस तरह से solve किया है मैं next question की जानिब चलता हूं next question है हमारे पास 15 15 question के अंदर हमारे पास दो values दी गई है brackets के अंदर मैं उनको लिखता हूं फिर हम उसको solve करते हैं हमारे पास पहला इसकी value मजूद है question number 15 की rule number 1 में question number 15 इसके तरह हमारे पास value मजूद है integration sin x cos x sin x plus cos x raise to power n और सार्थ में दिया हुआ है cos square x minus sin square x cos square x minus sin square x into dx हमें इसकी integration को find करना है by first rule अब देखें कि दो values यह आपस में multiply हो रही हैं लेकिन पहले function और दूसरा उसका derivative नहीं बन रहा उसको बनाने के लिए हम इसकी formation को change करेंगे वो किस तरह से change करते हैं देखें यहां पर sin x है plus cos x है इसकी power n दीवी एंड इंटीजर है अग यहां से हम इसकी यह फार्मूला बना देंगे a की दो माइनस b की दो तो यह फार्मूला ब्राबर होता है a plus b into a minus b तो आपने इसकी formation इसमें change करनी इसमें तबदील करनी है तो आप इसको लिख सकते हैं cos x plus sin x cos x minus sin x into dx यह हमारे पास formation आ रही है अब आप यह वाली पहले रखें क्योंके हमें मालूम है कि यह हमारे पास एक function है यह यह यूँ देखें यह हमारे पास बन रहा है a plus b raise to power n और यह हमारे पास बन रहा है a plus b अब यह दोनों की base जो हो सेम आ रही है जब दोनों की base सेम हो तो वो पावरे अपस में इनकी powers जो है वो जमा हो जाएंगे इसकी power 1 है उसकी n है तो वो क्या बन जाएगी n प्लस 1 और यह उसका derivative बन जाएगा चलें जी मैं इसको change करता हूँ तो यह बन जाएगा sin x plus cos x इसकी power बन जाएगी n प्लस 1 देखें यहां पर इसकी power n है और साथ यह है इसकी power 1 यही formation बन भी है जैसे के हम x multiply by x करते हैं अगर इसकी power n हो जब यह multiply होंगे तो इसकी power क्या बन जाएगी x raised power n प्लस 1 बिल्कुल सेम यही रूज जाए इसके इंदर यूज किया है मैंने और इसके साथ हमारे पास value आ जाएगी cos x minus sin x साथ में है dx अब यह हमारे पास एक function है अब यह एक function है और यह इसका derivative मजूद है कैसे sin x का derivative क्यों होते है cos x cos x से derivative क्यों होते है माइनस sin x तो इसके अंदर function और उसका derivative multiply हो रहे हैं तो क्या करते हैं function की power में इजाफा करते हैं पहले हैं हमारे पास n प्लस 1 वो बन जाएगा n प्लस 2 sin x plus cos x raised to power n प्लस 1 अल्रेडी है हम खुद अपनी तरफ से इजाफा कर रहे हैं वन का और डिवाइ प्लस 2 तो आप इसको लिखेंगे sin x plus cos x raised to power n प्लस 2 divided by n प्लस 2 plus c is equal to 0 इस तरह से हमारा rule no.1 जो है वो complete हो जाता है